हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लो देगे इस वीडियो में बिसिकली हम यह डिसकस करेंगे कि आखर 11th NCRD बायोजी में क्या क्या चेंजिस आए हैं ठीक है तो वन बाइवन पेज नमबर के साफ से हम डिसकस करेंगे कि आखर इसमें जो भी चेंजिस हैं वो हैं क्या आखर और बिसिकली पेज नमबर अगर हम बात करें बिसकली यूनिट नमबर फरस्ट क्या है आप फी लिविंग वर्ड और सेकिन इनिमल्स अगर हम पुरानी किताब पी बात करें तो उसमें टोटल पेजिस कितने थे थे थी थर्टी तो यहां पर एक पेज आगे बढ़ गया देग थी थर्टी वर्ण कितना हो गया थी तो पहला चेंज तो यह है यह कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं देखिया है कि अगर चेंज कुछ लाइन से एट की जाएंगी तो ओवियसली चेंज आ जाएगा पेज आगे शिफ्ट हो जाएगा चलिए आगी की तरफ देखते हैं क्य इसमें लिखा हुआ है जहां पे लिखा हुआ है यूनी सेललर और्गनिज्म ग्रो बाई सेल डिवीजन तो इसमें पहले याद रखिएगा और्गनिज्म से पहले क्या लगा हुआ था और्गनिज्म के बाद ऑल्सो लगा हुआ था उस ऑल्सो को डिलीट कर दिया गया तो यह चेंज इस पेज पर है only बागी इस पेज पर कोई भी चेंज नहीं चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं कि आखिर किस पेज पर क्या चेंज है तो जहां पर जो भी चेंज होगा वहां आपको one by one page नंबर बते। पर फोर के यह औलसु वर्ड को डिलीट किया गया है चलिए आगी की तरफ बढ़ते हैं कि आखे और चेंज इस क्या है तो इस चेप्टर में बिसिकली यही चेंज है तो हम आगी की तरफ बढ़ते रहेंगे और जहां भी जो चेंज दिखाई देगा हम उसको डिसकस करेंगे लिए वन वई वन ठीक है तो इस चेप्टर में आपका वस यही चेंज है और अब आते हैं आपका चेप्टर नंबर टू पर चेप्टर नंबर वन में यही चेंज है वस और जो आपका बाइलोजिकल क्लासिफिकेशन है वहाँ चेंज हुआ है पुरानी किताब की बात करें अगर हम इससे पहले वाला जो ठीक है जो ओल्ड बुक है तो उसमें लिखा हुआ था देखिए यहाँ पर लाइन अगर आप देखें इसके बाद एक वर्ड था पहले देखिए पुरानी किताब में था पुरानी किताब अगर आप ठीक है वह आपके पास नहीं है लेकिन किसी एप के साहरा लेकर आप देखिएगा तो जो आपकी ओल्ड बुक है उसमें था इस सिस्टम वाज यूस्टिल वहरी रिसेंटली किसके बाद था मैं आपको बता दूँ जूंकि आपको क्लियर काट रहे तो बिद्दिकली वह आपको रिस्पेक्टिविली के पाध इसके बाद था उस पूरे sentence को पूरे ठीक है उसको remove कर दिया गया है चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं कि आखिर आगे क्या changes हैं तो basically page next page पर ही आ जाईए आप अगला जो page है आपका basically इसमें पहले क्या लिखा हुआ था देखिए basically अगर आप यहां देखें फंजाई में इस table में एक change आया है यहां पर change देखिए present with kitten लेकिन पुरानी किताब में क्या था previous book में present without cell loads तो उस word को हटा दिया गया है उसमें kitten add कर दिया गया है फंगस की cell wall किसी बनी होती है kitten की तो आप spine को समझ चुके होंगी इस बात को क्या मैं कहना तो इस table में यह एक single change है अब आगे की तरफ आ kingdom तो इसमें आप one two three four five six जहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है इट ब्राउट आप इस वाली line को read करिए इट ब्राउट टूगेधर तब्रोकरियोट बैक्ट्रिया एंड ब्लू ग्रीन अल्गी तो उसमें सरे ब्लू ग्रीन अल्गी लिखा हुआ था तो यहां bracket में साइ एक topic देखी विल्कुल ऊपर जो मैंने पहले यह नीचे का point discuss कर लिया तो अगर आप देखें तो एक पूरा paragraph three domain का add किया गया है इसमें three domain system has been proposed that divide the kingdom monra into two domain leaving the remaining eukaryote kingdom in the third domain and thereby a six kingdom classification तो अब six kingdom classification आ गया है क्योंकि monra में दो domain है protesta sorry monra को किस में divide किया गया और की वेक्ट्रिय है यू वेक्ट्रिय है तो इस चीज़ को आप higher classes में पढ़ेंगे तो यह पूरा paragraph add किया गया तो इस page number पे यह था आपका basically page number 17 पे है यह सब जितना changes है आपकी table में और आगे चले next page पे चलते हैं next page पे ऐसा कोई खास change नहीं है एक word delete किया गया है अगर आप देखें आर की वेक्ट्रिया से पहले तो इसमें देखी word है उपर आप देखें page number basically 19 है और 19 पर इसमें लिखा हुआ था the vast majority last line last line में आप देखिए यहां पे the vast majority of bacteria are heterotroph that is they depend on other or on dead organic matter for food लेकिन इससे पहले they do not synthesize their own food तो यह word delete कर दिया गया है they do not synthesize their own food की जगह गया they depend on other organism ठीक है यह add किया गया है तो यह यह word मतलब they do not synthesize their own food ही पुरानी book में है old books में उसको delete कर दिया गया है उसकी जगह क्या कर दिया गया है उसकी जगह कर दिया गया है ठीक है तो basically जो कुछ word delete किये गया है और उसके आगे वो same paragraph उसी तरीके से add है चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं देखते हैं आगे क्या changes है basically NCRT में जो भी changes है one way one discuss करेंगे और आपके लिए भैतर हो कि आपका NEET 2020 जो आगे और जो भी आगे आते रहेंगे तो उसमें आपका नुकसान ना हो academic तो आप old books से पढ़ सकते हैं लेकिन new books से आपको नीट में ज्यादा फायदा मिलेगा तो नीट पे आपका focus अच्छा बना रहा है इसलिए आप यह new NCRT में जो changes है 2019 20 उसको आप खरीदें इसको ही purchase करें ठीक है चलिए next page पर चलते हैं देखते हैं कहके changes है तो ऐसा कोई changed page number 20 पे नहीं है लेकिन जैसे हम page number 21 पे आएंगे तो यहाँ पर basically दो figure 8 किये गए हैं तो यहाँ धियान दें आप basically two figure are added एक गुनायो लॉक्स का जो की dynoflagellate है तो dynoflagellates और खास करके गुनायो लॉक्स जो dynoflagellates के example है उसको और slim model यह figure पुरानी ncrt में नहीं है यह add किया है ठीक है यह changes आया है यहाँ पे page number 21 पर तो आप समझ चुके हैं ठीक है आगे की तरफ बढ़ते हैं changes बहुत सारे हैं तो discuss करते हैं तेजी से आप basically kingdom fungi की बात करते हैं kingdom fungi में अगर हम बात करें तो basically वहाँ पे कुछ word delete करके कुछ add किया गया है तो उसमें basically when your bread देखिए you must have seen fungi ओना moist bread and rotten fruit तो यह पहले क्या था when your bread double up a mold when your bread double up a mold or your orange rot it is because of fungi rot की जगा rotten कर दिया गया है तो इस line में change यह देखिए बहुस कुछ basically आप यहाँ देखिए यह line को change किया गया you must have seen fungi ओना moist bread and rotten fruits इसमें changes किया गया तो इस page पे यही आगे देखते हैं आगे क्या changes है तो देखिए यहाँ पर अगर आप page number 24 पर देखिए तो वहाँ पर पहले पुरानी books में हाँ देखिए जो आपको दिख रहा है यहाँ पर morals क्या क्या है morals है और ट्रफल्स है लेकिन पुरानी NCRT में यहाँ पर बफल्स था तो वो रॉंग था इसको सही किया गया गया बफल्स को डिलीट करके ट्रफल्स किया गया तो ट्रफल्स सही है you got it my point चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं या फिर changes क्या है एक word add किया गया है page number 25 पर क्या है वो बिसीकली यहाँ पर लिखा हुआ है they are not considered तो यहाँ पर पुरानी NCRT में they are not truly living था तो इसमें word add किया गया है और basically क्या है word that is considered यह word पुरानी NCRT में यह word add किया गया इस जगह पे truly living था they are not truly living था पुरानी NCRT में they are not truly living है लेकि यहाँ भी क्या है consider word add किया गया है आप समझ चुके हैं यह आगे कि तरफ बढ़ते हैं कि आखिर और क्या changes है basically NCRT में तो basically आप आजाई page number 27 पर NCRT के तो यह पूरा एक paragraph add किया गया है basically prions के उपर यह पूरा paragraph देखें तो इस पूरा paragraph यह पहले old books में नहीं है वाइरोइट्स के बाद lichen से पहले बीच में प्रियों सेट किया गया modern medicine में कुछ वाइरस से similar structures होते हैं similar दिखते हैं वाइरस से और बहुत सारी disease cause करते हैं जिसे यहाँ पे B.A.C. disease और C.J.D.s short में बता रहे हैं ठीक है detail में आप पड़ लीजेगा ठीक है तो basically यह मैंने आपको बताया तो chapter number 2 में यही सारे changes थे चलते हैं आगे की तरफ chapter number 3 में chapter number 3 में अगर हम देखें तो basically page number 1 पे ही देखिए आप पास करके page number 29 पर तो यहाँ पर ऐसा क्या add किया गया अंडर प्लांटा वर्ड देखें इसमें यह वर्ड नया है याद रखियेगा यह नहीं था पहले याद रखियेगा अंडर प्लांटा ठीक है यह वर्ड एड किया गया है न्यू एंसी आटी में प्रिवियस एंसी आटी में नहीं था तो यह changes है page number 29 पर आगे की तरफ पराग्राफ में changes की गई देखी पराग्राफ में थोड़ा घटाया गया है घटाया बढ़ाने से मतलब नहीं है basically थोड़ा सा उसका systematically changes किया गया है ठीक है statement को डिलीट करके एक नया statement add किया गया है तो अगर आप देखें था form and size of algae is highly variable ranging from colonial form like wallbox यह paragraph जो है पूरा इस statement को डिलीट करके इसमें changes करके ठीक है थोड़ा बहुत change किया गया है और new statement add किया गया है ठीक है तो इसको systematically way में दिया गया है ठीक है ठीक है ठीक है तो यह हलका सा changes है इसमें ठीक है तो इससे देखिएगा आगे चलते हैं basically figure की बात आती है तो a third पे अगर आप पुरानी ncrt में देखें a third पे देखिए a second figure ठीक है यहाँ पे a first है और a second है देखिए new ncrt में क्या है आपका अगर आप new ncrt में देखें तो a first और a second है ठीक है previous ncrt में claim adomonas third a second है उसको delete कर दिये गया है यहाँ से claim adomonas को green algae से हटाए गया है और एक नई example add की गई है जिसका नाम है आपका allothrix इसको add किया गया है चारा को भी delete कर दिया गया है तो इसमें allothrix को add किया गया है basically दो figure डिलीट करके एक add किया गया है तो यह update है figure इसे बोलेंगे figure update किया गया है इसे लिए आगे की तरफ बढ़ते हैं यहाँ आप देखें लाइन लाइन पर दॉश्ट लाइन में देखें जहां पर लिखा हूँ है है बिषिकली क्लोरेली क्लूरेली जहां पर पाले इस्पायरुलियू भी था क्लोरेला के साथ प्रिवेश बुक्स में स्पायरुलियू आपको delete किया गया तो basically मैंने आपको बताया कि यहाँ पर यह change है तो चलिए next page पर चलते है page number 33 पर क्या फिर क्या change है 33 पर basically कोई change नहीं है और ऐसा कुछ table में भी change नहीं आया है तो चलते हैं आगे की तरब basically road of ice, bryophytes में भी ऐसा कोई change नहीं किया गया है and mosses, steridophyte basically कोई इसमें खास change नहीं है और basically जो change आया है वो basically angiospum में है देखिए अगर आप देखें angiospums तो उसका पूरा language को change किया गया देखिए अगर आप इहां देखें तो basically monocot, dicot यह पूरा उसके बाद जो paragraph है single monocot में single cotylate नहोता है, dicot में do cotylate नहोते हैं, तो sex organ, male sex organ, जो पूरी language है, उसको क्या किया गया है, इस language को change किया गया है, यह पूरा systematically way में किया गया है, पुरानी NCRT में भी पूरा है, लेकिन इसको arrange किया गया बस, आप इतना ध्यान दीजिए, इस पूरे पैरा को arrange किया गया है systematically, बाकी सबस ठीक है, तो इस chapter में आपने change देखा कि आखिर chapter number 3, plant kingdom में क्या क्या change है, और एक line add की गई है, देखिए, यहाँ पर, याद रखिएगा, and basically it's point number second, आप point second देख रहे हैं, तो इस में क्या देखिए, एक line add की लास्ट में, जो पुरानी NCRT है, pattern, this pattern देख रहा है आपको, अगर आप देखें, point number second में, तो basically अगर आप, in addition to all seed bearing, plant, एंजिम्निस्पूम, एंजिस्पूम, follow this pattern, अब देखिए, pattern तक तो previous NCRT में है, पुरानी में, लेकिन, pattern के बाद, in addition to all seed bearing, plant, जिम्निस्पूम, follow this pattern, some variation, wherein the gametophyte faces, few to, multi-celled, यह lines add की लास्ट की लाइन, यह दो लाइन एट की लाइन, pattern के बाद, तो यह यहाँ पे changes है, chapter number three में, आपने देखा क्या क्या changes है, और अगर page 42 पे change है, basically, किसे बहुत अच्छे से देखिए, क्या क्या है, और basically, अगर आप need 2020 की तयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको, तो बहुत मेहनत करनी है, उसके लिए, mission 2020 है, आपका है, यह on showing 2021-22 जो भी है, आपका, तो basically, need aspirant student के लिए, जो changes है, वो बहुत ही जाद important, academic में तो आपका काम सेल जाएगा, वो ज्यादा changes, ठीक, इतने notice नहीं करते हैं, बच्छे, चलिए आगे की तरफ चलते हैं, chapter number fourth में, animal kingdom की बात की जाती है, तो animal kingdom में ऐसा कोई खास change नहीं है, एक table आपकी जो figure है, basically, उस figure में change किया गया है, चलिए figure की बात कर लेते हैं, तो figure, basically ये figure देखिए, तो इसमें, इसमें कुछ word act किये गए हैं, देखिए, जो पुरानी NCRT में, नहीं था, basically, जो new NCRT में देखिए, ये word act की, body cavity और sea loam तो था, तो इसमें देखिए, most asymmetrical, ये cellular level में ये line लिखा हुआ नहीं था, दरखिए, ठीक है, इसको लिखा गया है, और basically, यहाँ पर a silomate को अलग किया गया है, radial, bilaterally, सब अलग-अलग हो चुका है, ये तो previous NCRT में अलग change दिखाया गया है, लेकिन ये most asymmetrical जो है, basically, जो आपका most asymmetrical है, ये इसको अलग से cellular level में add कर दिया गया, तो ये addition है, इस figure में, पेज number 49 पर ये आपने changes देखें, ठीक है, और एक चीज़ और याद रखिए, इसमें देखिए, star बना के लिखा हुआ है, ये, तो ये changes है, ठीक है, ये change याद रखिएगा, star बनावा था, अगर आप देखें, किस पे है, बिसिकली एक हाइनोडर्म, तो आप एक हाइनोडर्म पे देखें, तो इक हाइनोडर्म exhibits radial and bilateral symmetry, ये previous NCRT में नहीं, पुरानी NCRT में, इससे पहले जो old NCRT है, उसमें ये word नहीं है, add किया गया, मैं आपको pronounce कर रहा हूँ, आप इसको याद रखिए, आप note कर लीजिए, जो करना चाहें थी, इस तरीके से आप simple लगे, understand करें, इसको आप note कर लीजिए, आगे वैसे कोई animal kingdom में कोई खास change वैसे कर ली देखने को नहीं मिला है, और एक change और है कि इनकी naming की गई है, male or female, जो तो यह word add किया गया, example, याद रखिएगा, example word, इसकेल में तिस राउंड ओम लिखा हुआ था, लेकिन example word इसमें add किया गया है, तो यह change है, याद रखिएगा, आगे की तरफ देखते हैं, कोई change और हो, हाँ देखिए, इसमें याद रखिएगा, basically phylum, आप अगर यहाँ पे देखें, phylum number hemicordata, तो hemicordata में bellano glossus आता है, तो bellano glossus की पहले labeling नहीं थी, अगर आप यहाँ देखें, तो bellano glossus की labeling की गई है, उसमें provosis collar trunk होता है, एक तो यह labeling होगी, दूसरी इसमें कुछ lines, three lines are added, आप सोच रहेंगे कि आखिए यह lines कहां पे added हैं, तो basically यह lines, यह added हैं, hemicordata have a rudimentary structure in a collar region called stomo, basically जो collar region होता है, उसमें stomo cord होता है, structure similar to notocord, बस similar, notocord के similar structure दिखता है, that is why they are called hemicordats, not a truly cordats, these lines are added, these two lines, you remember it, these two lines are added, that is not present in the previous book, पुरानी NCRT में यह दो lines नहीं हैं, वाइट की गई हैं, ठीक है, तो page number 54 पे यह changes थे, अब हम देखते हैं कि आखिर आगे की तरफ क्या changes हैं, basically आगे animal kingdom में इतना खास कोई change नहीं है, और फिर हम next unit की तरफ बढ़ते हैं आखिर, तो unit number one में हमने देखा कि आखिर क्या क्या changes NCRT में किये गए हैं, और इसी के लिए पूरा हो चुका है, अब आते हैं, unit number second पर, तो unit number second की बात की जाए, तो Catherine South इसकी शुरुआत होती है, basically यहाँ लेबलिंग पर ज़्यादा ध्यान दिये गए है, तो morphology and morphology of flowering plants, basically यहाँ पर page पर कुछ चेंज नहीं है, यहाँ पर इसा कोई खास चेंज नहीं है, और देखिए यहाँ पर, basically जहाँ पर modification आया है root का, यहाँ से फिर changing स्टार्ट हो चुकी है, यहाँ पर ऐसा क्या खास किया गया है, यहाँ पर figure add किया गया है, हमें लगेगा यह figure बन्यान ट्री में new matter force है, लेकिन ऐसे याद रखिएगा, यहाँ पर ऐसा नहीं, यह figure 5.5B है, तो वो next page पर mention किया गया है, फेज नंबर इस page पर वो नहीं है, देखिए next page करेंगे, तो 5.5B, यह figure जो है basically new matter force को discuss के बारे में deal करता है, बाकी सब की labeling है, कि आखिर कौन क्या है, पुरानी NCRT में भी था, तो यह 5.5A, इसको books में क्या किया गया है, इसको 5.5A है, 5.5A में asparagus है, और 5.5B में, basically क्या है आपका new matter force, तो यह figure new matter force का है, अब आगे की तरफ बढ़ते हैं, आखिर क्या changes है, आदे कि इनकी labeling कर दी गई है, याद रखिएगा जिंजर, जमीकंद, जमीनकंद, पोटेटो, एक्जिलरी बर्ड मोडिफाइर इंटू 10 रोल, यह पहले भी था लेकिन एक्जिलरी NCRT में, previous NCRT में इनकी labeling नहीं थी, तो यहाँ पर यह labeling की गई है, तो इतना ही है आपके आगे कि तरफ बढ़ते हैं, आगे देखिए यहाँ फिगर पर आप देखिए यहाँ जो leaf है, compound leaves, यहाँ पर देखिए इनकी labeling की गई है, जिस यह नीम है, तो spinnately compound leaf नीम होती है, और basically इनकी labeling की गई है, पहले यह labeling नहीं थी, तो आगे की तरफ बढ़ते हैं, basically, next page पर, यहाँ पर देखिए इनकी labeling की गई है, यह labeling नहीं थी पहले, चाइना रोस, गवाबा, एलस्टोनिया, अनियन, कैक्टर्स, पी, इनकी labeling की गई है, पहले labeling नहीं थी, previous NCRT old books में इसकी labeling नह नहाँ पर labeling की गई है, तो इसका आप ठीक है, याद रखें, labeling हुई है, और आगे ऐसा inflorsense में कोई खास change नहीं किया गया है, और estimation और basically, placentation में इसा कुछ नहीं है, changes, और अब देखिए, कुछ family में add किया गया है, word, जो मैं आपको बता दूँ क्या add है, वहीं पहले पहले फिर देखते हैं, और फिर क्या changes आया है, तो basically अगर आप देखें आपे, जो family आपकी है, फैबसी, फैबसी में एक word add किया गया है, that is, evaluate, पुरानी NCRT में evaluate word नहीं है, only क्या है, implicate estimation, गैम से plus implicate है, इसमें evaluate word add किया गया है, previous NCRT में ये word नहीं है, तो ये add word है, कहा add है, कहा delete है, इस पर दहान दीजिए, आप, चलिए आगे की तरफ चलते हैं, और सोलनेसी family की बात करता हूँ है, सोलनेसी, तो सोलनेसी में word क्या add किया गया, देखी, सोलनेसी में, many ovules के बाद, obligate, place, exile, obligate word add किया गया, obligate, placed, तो basically कहां की बात कर रहा हूँ है, basically with many ovules, यहां के बात देखी, यहां पर जो है, यहां पर आप देख रहे हैं, इसके बीच में, many ovules, इसके बीच में, एक word add किया गया, obligate, placed, तो obligate, place, word, add है, यहां पर, याद रखिएगा, यह word add है, और basically last family है, liliacy, तो liliacy में कहां add किया गया है, तो liliacy में changes है, देखिए, liliacy में क्या change है, जो endosium है आपका, male, वो stamen 6, 3 plus 3, epipetalus, यह वो नहीं है, epipetalus, यह add किया गया, epipetalus, बाकी सब similar है, तो यह changes आपने देखे, basically morphology of flowering plant में, page number 81 पे, आगी तरफ बढ़ते हैं, next chapter आपका है, anatomy, chapter number 6, chapter number 6 में ऐसा कोई खास change नहीं है, जो आपको देखने को मिले, अब देखिए, इसमें chapter number 6 में थोड़ा changes है, जो ground tissue system है, आते हैं ground tissue system पे, तो वहाँ पे, हाँ देखिए, कुछ, basically word add किया गया, देखिए, कुछ changes हैं, यहाँ रखिएगा, क्या-क्या word change किया गया है, आपके अगर आप देखें, change same देखिए, basically अगर आप देखें, कि radii, in alternate manner along the different radii, ठीक है, और पहले इसमें था, कि in an alternate manner on different, तो word तो वैसे वो है, इसमें, अब भी है, इसी बात नहीं, इसमें, तो इसमें देखिए, manner along कर दिया गया, manner के बाद, यहाँ पे है along, पहले था, यहाँ पे on, तो यह change आ गया एक, और एक जगा same था, basically, तो वहाँ पे भी change है, तो same में, basically, आद रखिएगा, same changes, same radius, और वहाँ पे था, same की जगा कर दिया गया है, along radius, तो new valley NCRT में, same along था, यहाँ पे, same radius कर दिया गया, ठीक है, तो यह changes है, the conjoint vascular bundles have the phloem, located on the outer structure, आब देखिए, और भी बहुत सारे changes हैं, basically, और, तो basically, जो भी changes है, इसमें रखिएगा, outermost layer is what, outermost structure, epidermis लेखा हुआ, पुरानी वाली NCRT में, अगर आप देखें, तो पुरानी में, इस जगा पे, क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे, basically, यहाँ पे देखिए, वर्ड जो है, एड किया गया है, what, यहाँ पे वर्ड एड किया गया, एपी बलेमा, लेकिन पुरानी वाली में, क्या है, पुरानी वाली में, epidermis है, तो यह new word है, यहाद रखिएगा, एपी बलेमा, तो यह changes है, आगे की तरफ बढ़ते हैं, आगे जो changes है, basically, आगे कुछ इसमें आद रखिएगा, इस chapter में कुछ ज़्यादा खास नहीं है, ऐसा कुछ changes इसमें दिखाई नहीं दे रहा है, और अब चलते हैं, chapter number, next chapter से चलते हैं, basically that is chapter number 7, structural organization in animals, इसमें और changes ऐसे खास हैं ही नहीं, तो basically आते हैं, animal kingdom पे आते हैं, structural organization in animals, तो अगर structural organization in animals की बात की जाए, तो इसमें भी ऐसा कोई खास changes नहीं है, जो कि हमें देखने को मिले, basically, और, it took a lot of time to discuss these changes in NCRT in much more detail, कि आखिर क्या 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 चैंजिज़ हैं, तो वो discuss करने में time लगता है, तो यह आगी की तरफ बढ़ते हैं, आखिर क्या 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 चैंज़़ हैं, और basically, there is further, यहाँ पर labeling की बात की गई, अगर आप आँ, cockroach type study आईगी तो उसमें पता लगेगा, कि आफिर कहाँ पर changes हैं, basically, labeling की बात, यह earthworm की labeling हैं, तो earthworm की labeling में changes हैं, देखिए, earthworm से हम देखेंगे, earthworm में कुछ change किया गया है, कहाँ कर देखिए, इफलो सोल जो region है, आपका यह paragraph, the characteristic feature of the intestine, between, intestine after 26 segment, 26 से 35, तो यह जो 26 से 35 है, यह change हो गया है, देखिए, यहाँ पर बहुत important, for the neat aspirant student, there is changes, brush ले ले लेते हैं, brush है तो बैसे, दिखाई नहीं दे रहा है, तो देखिए, यह segment 23 से 25 हो गया है, और पुरानी NCRT में यह, 26 से 35 था, तो यह paragraph में changes किया गया है, यह दर रखिए गया है, paragraph में change है, कहाँ से कहाँ change है, characteristics से लेके, और टिफलो सोल तक, इसमें यह पहरा change किया गया है, ठीक है, चलिए आगी तरब बढ़ते हैं, आखिर आगे, क्या changes हैं तो और फॉर्म में हैं, आपको changes देखने को मिले, और basically यहाँ पे इसकी labeling गलत थी, पहले याद रखिएगा, कि पहले सब-neural vessel जो थी, इसको show कर दिया गया था, तो अब सही क्या है, यह आपको देखी, यलो वाली जो दिख रही है, color की बात नहीं कर दो, जो अब labeling की गई, वो सही है, पहले उपर वाला कर दिया गया था, दोबारा बताता हूँ मैं आपको, पहले इसको sub-neural बताया गया है, इसको बताया गया था, sub-neural, लेकिन आप क्या है, यह सही है, तो यह एक labeling इसकी गलत है, जिसको ठीक किया गया है, तो you got at my point, कि मैं क्या बताना चारा हूँ, figure में क्या changes थी, changes आप से discuss किया, और ovary और ovary and funnel की labeling गलत है, अगर आप इसमें देखें, figure में देखिया, basically आखिर, ovary and funnel की labeling बिल्कुल सही है, हाँ देखें, ovary and funnel और ovary की labeling गलत है, पुरानी NCRT में ovary की labeling तो ठीक है, लेकिन ovary and funnel और oviduct की labeling गलत कर दी गई है, ovary and funnel यहाँ है, और पुरानी किताब में oviduct को ovary and funnel बता गया है, तो यह labeling को ठीक किया गया है, इसको बहुत अच्छे से समझिएगा, देखिएगा कि आखिर क्या है, तो यह मैंने आपको changes बता दीए, आखिर यहाँ क्या changes थे, आगे की तरफ बढ़ते हैं कि आखिर आगे कोई changes मिले हमें, तो basically यहाँ पर कौक रोज में बताया गया है, male female reproductive part में, चलिए देखते हैं क्या changes हैं, यहाँ पर destroy की जगा, आखिर यहाँ पर क्या वर्ड कर दिया गया है, आगे चलते हैं, आगे की तरफ फ्रॉग में बेसिकली रिस्पेक्टिवली वर्ड, यह तो पहले भी था, रिस्पेक्टिवली हाइबर्नेशन के बाद, कुछ के दाएबर्नेशन के बाद बताते हैं, यह रिस्पेक्टिवली वर्ड एट किया गया है, तो यह पुरानी वाली में भी, यह वर्ड नहीं है पुरानी वाली में, यह रिस्पेक्टिवली वर्ड जो हैं यह यह वर्ड एट किया गया है, आगी की तरफ चलते हैं, आगी की तरफ देखते हैं कि आखिर क्या फर्दर चेंज है NCRT में, तो यह बहुत जरूरी है आपको पता होना कि आखिर क्या क्या चेंज NCRT कर रही है, तो इट इस अल अल आउट इस चेप्टर, इस बाउट अनिमल्स, मॉर्फोलोजी, अनाटोमी अब आते हैं, यूनिट नमबर थिरी में, तो यूनिट नमबर थिरी में, बहुत त्यादर किया गया है, यूनिट नमबर थिरी में, इस फिगर को अपडेट किया गया है, यह फिगर अपडेट किया गया है, अगर कहा जाएं, इस फिगर में अपडेट, ठीक है, है तो अगर हम चेंजिस की बात करें तो पेज नंबर 126 यहां पर देखिए नई वाली NCRT में क्या किया गया यहां पुरानी वाली NCRT में यहां पर सेंट्योल था अब क्या है यहां पर सेंट्योल था तो यह एक चेंज है चलिए आगी तरव ब्रते हैं को नेक्स पेज में अगर आप देखें वैसी कली तो यहां पर याद कि और सेल मेंब्रें के बाद एड किया गया वर्ड, इकसरिक्ट मायकोप्लाइम, यह वर्ड एड किया गया इसमें, यह वर्ड पॉर्ण एं सीयाट में नहीं है, एंड गिवन एमनुलाप में wa' सेमी परिमी में अगर आप देखें तो वर्ड है सेमि परिमेबल लेकिन आप क्या कर दिया गए सेलेक्टिवली परिमेबल तो आप उसमें पैनिक नहां हो कि आफिर सही है गलत है बिल्कुल अपडेट आपको knowledge मिलेगी जो भी changes है वो one by one discuss किये जाएंगे तो चलिए next page पर देखते हैं कि आखिर क्याखे changes है और ऐसा कोई खास change है मुझे इसमें दिखाई नहीं दे रहा है इसेल साइटोलोजी में माइटो कॉंड्रिया पर दारेक्ट आते हैं जिस पेज़ पर change है उसको ही discuss करेंगे बाकी page को मैं skip कर रहा हूं माइटो कॉंड्रिया पर change है डारेक्ली तो उसको discuss करते हैं देखिए यहां पर देखिए word add किया गया है the inner compartment is called matrix तो इसमें इसको change किया गया है इस statement को बदला गया है the inner compartment is filled with a dense homogeneous substance called matrix तो इसको change किया गया है पहले क्या था the inner compartment is called matrix तो काफी changes हुआ है बड़ा change हुआ और आगे की तरफ आते हैं plastic राइबोजोन में देखिए बहुत सबसे बड़ा change सबसे पहले आप को मैं बता दूँ कि पुरानी NCRT में जो length और width जो थी आपकी chloroplast की वो गलत थी वो किसमे थी मिली मीटर में अब उसको change करके माइक्रो मीटर में कर दिया गया है 5 से 10 माइक्रो मीटर 2 से 4 ये पहले मिली मीटर था दूसरा change क्या है दूसरा change जो है वो आपका राइबोजोम के अंदरा आयाद रखिएगा दूसरा change क्या है राइबोजोम ये राइबोजोम का figure 8 किया गया है दोनों sub unit बताई गही है large sub unit small sub unit तो ये figure पहले पुरानी NCRT में नहीं था और कुछ lines भी कुछ statement भी इसमें add किया गया है कि eukaryotic में कितना होता है ठीक है ये पूरा paragraph में changes किया गया एड किया गया ठीक है पुरानी NCRT में 3 lines है यहां पे 6 और 8 lines ये lines में add किया गया ठीक है जो कि पुरानी NCRT में नहीं है ये changes आपको देखने को मिला आग ये तरफ पढ़ते हैं कि आगे figure में थोड़ा सा बता रहें कि कुछ changes है primary अगर आप देखें तो यहां पे histone some non-histone protein और also RNA पुरानी NCRT में भी है every chromosome पर देखें every chromosome visible only in dividing cells ये add किया गया थे किसमें यह पहले यह जो bracket के अंदर है basically जो आपको bracket के अंदर दिखाई दे रहा है visible only in dividing cell ये add किया गया है ठीक है which is primary construction centromere on the side with disc shape structure called kinetochore ये add किया गया पुरानी NCRT में ये नहीं था तो अब ये आपका cell biology में changes आ गया आपके अब आते हैं bio molecules में bio molecules में क्या के changes आया है इसमें कोई जादा खास change नहीं है जो मैं ठीक है अच्छे से आपको पूरा one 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 बता रहा हूं कि आफिर जो भी changes है SNCRT में वो क्या क्या है वो मैं आपको बता दूँ देखिए यहां पर page number 149 पर आते है डारेक चेंज जो है जो भी change आपको है 149 पे बोला गया है अधर discussion के basis पर आपको तो देखिए यहां पर यह वर्ड यहां पर mostly homopolymer पहले यहां पर heteropolymer था क्या कर दिया गया है जो चीज़े गलत होती है उनको ठीक किया रहता है और आपके लिए आगे फ्यूचर में नीट 2020 और आगे वहां पर जो भी गलती है वो सुधारने का मौका मिले ठीक है आपका objective गलत ना हो जाए academics तो किसी ना किसी तरीके से होई जाता ठीक है लेकिन वहां गलती ना अब देखे अगला जो है structure of protein तो protein के structures में basically figure act किया गया है तो पुरानी NCRT में याद रखिएगा यह figures नहीं थे primary structure secondary प्राइमरी secondary में आपके अल्फा है लिक बीटा पिलेटिट शी टर्शरी यह protein की folding है यह figures पुरानी NCRT में नहीं थे यह एड किया गया figure को पूरे proper figure इसमें पूरा add है आगे की तरफ चलते हैं कि आखे क्या changes है यहाँ पर बताते हैं कि आखे यह जो basically यह जो arrangement है यहाँ पर याद रखिएगा अगला figure basically आपका phosphate group बताते हैं इसकी जो numbering है वो गलब थी ठीक है इसको सही किया गया है इस figure में भी काफी changes है देखिएगा तो यह हो गया उसके बाद मुझे लगता है कि इस chapter में जितना further change है वो पूरा हमने discuss कर लिया है अब हम आगी की तरफ चलते हैं तो हमारी यह unit का last chapter भी बचा हुआ ह कि आखिर कहां कहां क्या add है यह थोड़ा net की वेज़े से page थोड़ा slow है खुलने में problem कर रहा है अब यह chapter के बाद हम directly page number 163 पर आएंगे जहां पर पूरा changes बताया गया कि आखिर क्या क्या changes है तो देखिए यहां पर cell cycle and cell division अगर आप यहां देखें तो यहां पर यह figure अपडेट किया गया है इस figure को अपडेट किया गया है पुरानी NCRT में figure update जो भी है old figure है यह new figure update के साथ है changes के साथ और इसमें एक खास बात अगर आप figure में देखें तो basically cytokinesis के बाद G1 है जीवन के बाद थोड़ा जीनोट है इस changes काफिए को रिलेट करिए तब आपको पता लगेगा और basically कहां पे क्या add है तो देखिए कुछ lines add की गई है there is few lines are added there is a there is a statement आगर आप इन पॉइंट का प्रोफेस का देखें तो देखिए यहां पे क्या वर्ड है प्रोफेस विच इस फिर्स स्टेज ऑफ केरियो का इनिस माइटो सिक्सी जगा अगर हम यहां पे देखें आद रखिए गा तो यहां पे केरियो का इनिस लिखा हुआ फ्रानी ऐनिंटायट में जगा पे माइटोस ग्रीन डेलीक करके यहां पर क्या किया गया जहां जहां मैटोसि जहां पे केर यह Сस की अधियन से किया गया पहले नुक्रीष का डिविजन होता है और बैसिकलीए दुकी छेंजिज कृस फ्वू लिएस फ्यू लाइनस पर वे में लिखा गया है और कुछ लाइन को इसमें एट किया गया है जो कि परानी इंस याटी में नहीं थी नेक्स पेश पर आते हैं कि आप फिर क्या चैंज है एंड ये फ्यू जहां जहां वर्ड माईटोसिस है वहां पर आपका यहां पर फिर आगा है ती लोफेस आप देखिए यहां पर क्या है टी लोफेस यहां पर यहां पर लिखाओगा है फुराणी नशीयटी माईटोसिस्पर करियो कानिस तो यह चैंज है एंड जो भी चेंजिस हैं वो हम बाई बाई बन डिसकस करें there is some statement are added chromosome cluster बनाते है nuclear envelope है और यह there is some discrete elements तो यहाँ पर statement लेकिन यहाँ पर ज्यादा खुश्खास add नहीं है जतना बताया गया है ठीक है यहाँ पर थोड़ा सा added changes किया गया थोड़ा side है word चलिए आगी की तरफ बढ़ते हैं कि आफिर changes क्या क्या है अब basically statement edit एनफे second पर एनफे second में देखी क्या क्या है splitting of centomere of each chromosome तो यहाँ पर basically कुछ lines है जो shortening basically जहातर statement ठीक है इसको change किया गया statement को थोड़ा से statement वही है और थोड़ा से changes है यहाँ पर तो इसको आप गौर फर्माईएगा आगी की तरफ बढ़ते हैं तो यह इस chapter में था तो chapter number unit number 3 भी हमने discuss कर ली है अब हम आगी की तरफ बढ़ते हैं unit number 4 plant physiology या प्लांट फिजियोलोजी में कहां कहां changes हैं इसमें कोई ज्यादा changes जो भी changes होंगे वह हम one by one discuss करेंगे देखते हैं क्या के changes है basically ऐसा कोई खास change मुझे इसमें शुरुआती में नहीं दिखाई दे रहा है और जो भी change है देखिए यहाँ पे cushion add किया गया है figure के साथ what will be the direction of the moment इसमें देखिए A, B, C, D, E, F, G पुरानी NCRT में देखिए पुरानी NCRT में यह G point नहीं था you got in my point is six question ठीक है question की फॉर्म में यह statement add किया गया है what will be the direction of the moment of the water when two solution with water potential 0.2 mega pascal and water potential 0.1 mega pascal are separate by selectively permeable membrane यह statement add किया गया ठीक है जी पुरानी NCRT में F तक पॉइंट थे तो यह आपने discuss कर लिया है या फिर और अगर हम page number 182 पर जाते हैं 182 पे तो 182 पे imbibition के अंदर जो है एक word add किया गया है जो पुरानी NCRT में enormous word था वो delete कर दिया गया है them to increase कर दिया गया है यहाँ पर है पुरानी NCRT में word था याद रखिएगा causing them to enormous increase तो enormous word पुरानी NCRT का जो word है enormous हटा दिया गया है समझ चुके हैं क्या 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 चैंजिस आया है आगे की तरफ बढ़ते हैं आगे इस चेप्टर में basically there is no further changes last में page number 189 पर change है 189 पर carbon लिखा हुआ है carbon की जगा carbon dioxide है हाँ देखिए यहाँ पर transpiration and हाँ देखिए यहाँ पर जो basically आपका carbon लिख यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर पुरानी NCRT में आप देखेंगे तो वहाँ पर सिर्फ only carbon है लेकर यहाँ पर क्या है आपको एक idea हो जाएगा और new है तो फिर आप इससे मेरा जो discuss tutorial चला है इसमें आपको समझा है जा रहा है इससे आप देख लिजेगा है तो देखिए इसमें कुछ word add किया गया है सब्स्टिटूटिंट अगर आप देखेंगे after series of experiments लास्ट लाइन देखेंगे इसमें पुरानी ncrt में क्या word था देखिए पुरानी ncrt में सिर्फ remove word था तो एक word add किया गया है सब्स्टिटूटिट यह word add किया गया है page number 194 पर आगे की तरफ बढ़ते हैं आगे basically कोई जादा खास change मुझे नहीं दिखरा इस चप्टर में अगर जहां पर होगा तो मैं आपको बताता हूं कि आफिर जो भी चेंज है तो अच्छी बात है जहां पर आपको कम changes मिल लाएं देखने को अब basically हम आ जाते है फोटो सिंथिस पर फोटो सिंथिस में basically इस चेप्टर में तो कोई चेंज नहीं है यह चेप्टर आपको खत्म हो गया चेप्टर नमबर 13 पर आते हैं हाँ तो देखी यहां पर फोटो सिंथिस इन हाईर प्लांट यह जो statement आपको दिख रहा है यह पुरानी ncrt में भी है और basically इस statement को चेंज किया गया इस statement को आप पुरानी ncrt और new से पढ़िए तो इस statement में change है बाकि पूरा पढ़ने का time आप देख लिए आपके पास time है मैं आपको बस changes बताता हूं कहां पर है पुरानी ncrt में देखी पेज नंबर 209 पर changes है क्या change है वो बताते हैं पेज नंबर 209 पर यह पैरा देखी दूसरा पैरा तीसरा you have study यहां पे fluid basically क्या है यहां पे matrix word यहां पे पहले fluid था पुरानी ncrt में इस जगह पे क्या है fluid है अब यहां पर क्या कर दिया गया है matrix matrix fluid delete किया गया है matrix add कि matrix is a proper word आगे की तरफ चलते हैं आफिर आगे क्या changes है देखते है figure में आगे देखी यहां पर क्या था basically यहां पर अगर आप देखें यहां पर पहले यहां पर एक h plus sign था आप कितने यहां पर 2 h plus sign तो यह wrong था तो उसको यहां पर add किया गया है चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं basically अगर मैं बात आपको बताओं कि आफिर आप देखें बहुत बड़ा change आने वाला है यह figure पूरा figure याद रखिएगा basically आगे की तरफ page number this इस figure में देखिए सारे membrane के अंदर different type के photosystems, cytokrome BC जो भी NDPH, membranes में क्या क्या है यह पुराना figure इस पूरे figure को इस पूरे figure को अपडेट किया गया है और इस figure में basically सारे pump दिखाए गया है all pumps and all concentration and all the concentration and all the terms are added in that figures सब कुछ add किया गया है इसमें इसमें basically light, photosystem second, cytokrome B6, ठीक है कैसे इसमें changes है सब कुछ add किया गया है ठीक है तो basically इसमें कुछ जादा ही changes, figure को पूरा update किया गया labeling की गई है, बिल्कुल advanced labeling है इसमें correlate करके देखेंगे जब आपको पता लगेगा और कुछ few lines are changes energy, synthesis of energy देखी यहां पे लिखा हुआ है basically lead to release energy, lead to synthesize यहां word change कर दिये गया है, यहां कर दिये गया, lead to, lead to synthesize of ATP, energy ही जगा ATP कर दिये गया है, और next page पे क्या किया गया है, जहां जहां पे F0 था देखिए F0, वहाँ-वहाँ C word add किया, C F0, C F1, C F0 यह सब जहां पे C word add किया गया, तो यह changes इस page पर आपको देखने को मिले, चलिए आगे की तरफ होते हैं कि आखर आगे, आगे क्या के changes हैं, ठीक है और इसके लिए arrow, and in that figure 13.9 figure देखिए, इसमें कुछ arrow में गड़बडी थी, ठीक है arrow का shifting, ठीक है इसको rearrange किया गया, इस figure को याद रखिएगा, इस figure को क्या किया गया, rearrange किया गया, and you have to study all these in much more detail, आगे किताब बढ़ते हैं, या फिर फदर आगे का change है, कुछ statement delete किया गया, यहां पर statement delete है, क्योंकि इसमें photo resurrection को wasteful process बता गया, is not yet known, और it is a wasteful process, तो no synthesis of ATP and ADP, the balance of function for is not yet known, इसको wasteful process बता गया, तो कुछ statement को इसमें change किया आगे की तरफ आते हैं, यह unit हमारी खतम की तरफ, ठीक है, ongoing finish की तरफ जा रही है, respiration in plants, इसमें कोई खास change नहीं है, एक जगा पे थोड़ा ATP का थोड़ा respiration में आ जाते हैं, respiration में basically, respiration में कोई ज़्यादा changes नहीं हैं, और respiration में figure update किया गया है, ज्यादा तर figure का update है, update किया गया है, तो जो भी figure का update है, उसको हम discuss करेंगे, और basically आपका जो 36 देखिए, basically क्या बताया गया है, ATP का कुछ expenditure है, और आपको बता दूँ, हाँ, ये figure याद रखी गया, ये electron transport system है, इसमें 4 देखिए, जो आपके different types के first, second, three, four, photosystem, first, second, third, complex हैं, complexes हैं, 4 complex, पूरा, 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 पूरा figure update है, labeling है, one by one, ठीक है, तो इसको ये new NCRT से आपको ये फायदा है, पुराने NCRT में है, ये सब figure को, ठीक है, वो सब figure update नहीं है, ये figure update किया गया है, इसमें तो याद रखिएगा, and figure number 14.4 is update in new NCRT, आगी तरफ बढ़ते हैं, देखिए, यहाँ पे changes आ रहा है, देखिए, क्या changes है, यहाँ पे कितने ATP हैं, देखिए, अगर आप यहाँ देखिए, 38 ATP, पुरानी NCRT में 36 ATP, तो ये changes हैं, आगी की तरफ बढ़ते हैं, आगी आता है, आगे आता है, आपका statement, क chapter number 15, chapter number 15 में basically, आपकी कुछ statement add किया गया है, देखिए, few lines are added, last पहरा देखिए, few lines are added, page number 239, आगी तरफ बढ़ते हैं, आगी क्या further changes हैं, देखिए, क्या changes हैं, basically इस chapter में कोई further topic है, इसमें date add की गयी है, देखिए, में, अगर आप देखें, तो basically date, scientist की discovery की date है, basically पीछे रह गया, शायद, basically ये पीछे जा चुका है, तो वहीं से ही हम discuss करेंगे, जहां से है, page number 248, 248 से ही discuss हो गए, अब ये थोड़ा ये problem कर रहा है, देखिए, 248 से ही हम discuss करेंगे, यहां थोड़ी problem आ चुकी है, तो growth बार बार ये पीछे चला जाता है, ठीक है, तो basically changes कहां पे है, growth में नहीं है, ये अभी पीछे चला गया था, तो आप ज्यादा, ठीक है, hopeless होनी की ज़रूद नहीं है, ठीक है, there is error in then, तो यहां पे, bacon full, the bacon fullest seedling is the disease of rice seedling was called, ये fungal pathogen, जिबरला, फ्यूजी कोरिया, तो page number 248 पर आते हैं, जहां पर ये changes है, यहां पर आप change देखिए, यहां पर date को add किया गया, 1926, जिबरला, फ्यूजी को रही, ये date को add किया गया, और un infected की जगा, un infected rice जो था, तो थोड़ा सा statement में changes है, याद रखिए गई है, यहां पर statement में थोड़ा changes की गई है, अब basically अगर इस chapter में आगे हम तहा जाए, तो ऐसा कोई खास कुछ नहीं है, ठीक है, तो आगी तरफ बढ़ते हैं, ज़्यादा तेजी में थोड़ा पीछे चला जाता है, and last one is what, seed dormancy, देखिए यह topic add किया गया, seed dormancy, 15.7 topic is added seed dormancy with a few small topic, ज़्यादा कोई weightage नहीं रखता है, नीट में तो इससे कोई खास question नहीं बनता है, लेकिन जब भी यह काम करेगा, अब आते हम last unit, हमारा chapter number 16, जल्दी से discuss करके इसको खतम करते हैं, कहां कहां पे क्या add किया गया है, वो आपको बताते हैं, देखिए पेज नंबर basically 258, देखिए 258 पे एक चीज़ add की गई है, sigmoid colon, पुराणी NCRT में यह नहीं है, ठीक है, यह sigmoid colon का, ठीक है, लेबलिंग की गई है, इस figure में update है, और इस टमक में देखिए body part नहीं था, इसको add किया गए body, body region नहीं था, तो यह basically theory में भी इसका, ठीक है, theory में भी add किया गया है, body part, और basically figure में भी body add किया गया, तो याद रखिएगा, यह changes है, NCRT में update है, और U-shape की जगह देखिए C-shape कर दिया गया, पुराणी NCRT में U-shape था, और यहाँ पर क्या हो गया, इस टमक में C-shape, तो यह changes है, U-shape की जगह C-shape कर दिया गया, और central region word add किया गया, देखिए, एक arrow में, एक central region है, basically, यह central region यह add किया गया, तो यह changes यहाँ पर है, आगे की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या changes है, आगे देखिए common hepatic duct की labeling की गई है, page number 261 पर, common hepatic duct, पुराणी NCRT में इसकी labeling नहीं थी, common hepatic duct की labeling नहीं थी, चलिए, आगे की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्या के changes हैं आगे, तो इसमें बस यही change है, और जो भी change होगा हम आपको बताते रहेंगे, या फिर कहां कहां changes किये गए, page number 264 पर देखिए लिए changes है, ये calorific value, ये figure देखिए, ये पूरा paragraph, अगर आप इसको देखें तो ये पूरा calorific value का जो ये पूरा protein का चार्ट का ये पूरा add किया गया है, और जहां पे basically fructose है, टांसपोर्ट में देखिए, absorption है, ये last वाले में भी देखिए, यहां पे है, उसके बाद changes 16.3 में, जहां पे basically पूरानी NCRT में fructose है, उस जगा पे glucose किया गया है, देखिए, amino acid, glucose, fructose वर्ट को delete किया गया है, तो ये है, calovic value का chart add किया गया है, आगे की तरफ चलते हैं, आगे की तरफ, आगे की तरफ किया देखिए, basically आगे, एक topic add किया गया है, pem, पूरा pera, disorder में protein energy malnutrition, प्रोटीन एनरजी मेलनूट्रेशन यह पूरा एट किया गया है पूरा प्रोटीन एनरजी मेलनूट्रेशन यह एट किया गया ठीक है इस चप्टर में और उसके बाद हम आगे की तरफ बाते हैं आगे की तरफ देखते हैं आगे क्या की चैंजित हैं ठीक है चप्टर नमबर नेक्स्ट रिश्परिशन रिश्परिशन में क्याकर चैन्जिस हैं वो देखते हैं क्या फिर नेक्स्ट है आपकी रेस्परिशन तो रेस्परिशन बीधिंग एन एक्सचेंज अब गैसेस यहां देखिए कुछ वर्ड है एक आपका है ब्रेंकियल रेस्परिशन पल्मोनरी रेस्परिशन और बिसीकली क्यूटेनियस है और आपका यह तीन एट किये हैं ठीक है यह तो है कुछ एडिशन है चलिए आगी तरफ बढ़ते हैं कोई कोई एसा फर्डर चैंज नहीं अगया है और जो भी एडिशन है वो अब को बतादिया जाएगा या फिर क्या क्या एडर किया गया है इस चैप्टर में कुछ जज़्जादा फर्डर चैंजिज नहीं आए हैं अब आते हैं चैप्टर नंबर बिसीकली टांसपूर्ट दोदेख टार्द प्राइट में वह कोई जादा फडर चैंजी नहीं आ यह तक बाद की एक आपनगे वान की जाया अद्या आपप यह किuis में लेबलिंग में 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 गलत ले बृट हो गई ती पहले लेबिलिंग हुई नहीं थी, पल्मोनरी आर्टी और पल्मोनरी वी, इसकी लेबिलिंग इसमें की गई है, तो फिगर अपडेट किया गया है, ठीक है, फिगर में बस तोड़ा सा एडीशन है, तो ये कुछ चेंजिस आपको दिखाई दिये इसमें, और बिसिकली और अगर हम बात करनें, डबल सर्कुलिशन, तो डबल सर्कुलिशन में ब्लड फ्लो स्ट्रिक लिए, ये टॉपिक एड किया गया, इसमें, ब्लड फ्लो, ये टॉपिक इसमें, ये जो ट्यूनिक ब्लड वेसल्स का टॉपिक है, ये एड किया गया, ये पहले नहीं था, तो ये फिगर असेंडिंग वर्ड में जो भी कुछ लोग है पेज नम्बर 294 पर चलते हैं 294 पर दिखते हैं चेंज इस क्या क्या है 294 पर री अब्जॉप्षंट इन दिस सेग्मेंट को चेंज किया गया देखिए यह आपका जो लिखा हुआ है तो इसे हटाके in the segment word हटा दिये अगे in the segment को कम किया गया ठीक है यह चेंज है आगे कोई further change नहीं है कुछ dialysis में देखिए there is something added in the dialysis अब आप देखिए चेंज कहां पर है चेंज आपका बिसीकली लास्ट में टॉपिक में है यहां पर देखी लिखा हुआ था अगर मैं आपको बता हूँ 200 ml पर मिनिट है देखी तो अपडेट किया गया यह पुरानी NCRT में 180 लीटर पर देट था इसको चेंज किया गया है अब अब देखी तो अब देखी लिखा यहां पर कुछ इस्टेटमेंट को चेंज करके कुछ लाइंस एट कि गई तो एट को चैंज करा गया है आगी की तरफ बढ़ते हैं हम NCRT के क्लामेक्स की तरफ चल रहा है जितना भी चेंज है वह हम सब डिसकस कर चुके हैं और फ्यू लाइनस बेसीकली इन चेप्टर 303 नेक्स चेप्टर पर चलते हैं बेसीकली लोको मोशन मूमेंट और इसमें बेसीकली पेज नंबर 303 पे यह शुरू में मसल से देखिए स्टार्ट पुरानी NCRT मूमेंट अइड किया गया तो यह चेंज है बाकी कोई चेंज और होगा आगे कोई अपडेट मिलता है हम आपको बताते रहेंगे और अपना फोकस जो है NCRT पर रखिए जो भी चेंज हैं उनको देखिए और अपनी नीट की तैयारी बहुत अच्छे से करिए जो जो फिगर अपडेट है मैंने सारे बन वाइवन बताएं हैं आपको और पूरा खतम होने वाला है बैसिकली जो भी पूरी हूल 11th NCRT चेंज आई डिसकस बन वाइवन आपको अगर कुछ लगता किया गया है तो आप समझ चुके हैं मैं क्या कहना चाहरा है कि फिगर कैसे अपडेट किया गया है और आगे बिसी कली कुछ और नहीं है अब नूरल क्या आते हैं इसमें एक सिस्टम एट किया गया है बताते हैं नूरल में क्या एट किया गया है इसमें देखिए एक सिस्ट है जो visceral nervous system यह आपका old NCRT में की topic नहीं था visceral nervous system is the part of the peripheral penis that comprise whole complex of nerves, fibres, ganglia, plexus यह add किया गया है यह पराणी NCRT में नहीं है पर नमबर 316 पर यह सबसे बड़ा change है आगे तरफ चलते हैं देखें further change किया है आगे आपका central nervous system में आजाईए वहाँ पर changes है आप central nervous system में क्या क्या changes है देखिए तो mid brain के अंदर आईए आप mid brain में ठीक है कुछ change है देखिए basically जाहतर मुझे similar ही दिखाई दे रहा है इस statement को change किया गया है ठीक है mid brain के statement को change किया गया है जो कि पुरानी NCRT में other तरीके दूसरे तरीके से लिख गए हुआ था उसको थोड़ा सा change किया गया है कि थोड़ा सा delete कह सकते हैं इसमें Et 10 है आगे की तरफ चलते हैं हागी की तरफ क्या है और देखिए अगर आप देखें तो इसमे जाहें पूरा आगी के तरफ बढते हैं मोट थोड़ा इएर में चैजज है इएर में कुछ किया गया देखी इ में लिखा हुआ है बैसी कली क आप देखें वेसी कली क्या है जो आपका से वेसे ग्लेंट पुरानी NCRT में पुरानी ने हांब रखीए गएक शेकरेटिंग परत तो यह चेंजिस थे मैंने आपको बताए इस वाले टॉपिक इस वाले चप्टर में और लास्ट चप्टर में देखी क्या है आपको बताते हैं मेकानिजम आफ हीरिंग तो पुराने में है यह किस्टा एंपूलरिस बिसीकली मुझे लगता है कि यह यह तो सब कुछ है बिसीकली अब आते हैं लास्ट सेप्टर में बिसीकली इंडोक्राइनलोजी से रेलेटेड है तो उसमें फ्यू टाइम क्लामेक्ट की तरफ हम चल रह ट्राइड किया गया है एक्रोमिगेली यह पुरानी एंसीटी में नहीं है प्या इसमें वाटर लॉस और डिहाइडरिशन को बढ़ जाता है इसमें और फिर आते हैं पेज नंबर 335 पेज नंबर पे एग्जॉप्थेलमस वाइटर यह एट किया गया है यह पूरा पैराग्राफ याद रखियेगा यह पूरा एट किया गया है पुराणियन सीर्टी में यह नहीं है यह एक तरीकी का हाइपर थाइरोटिज्म होती है बेसिकली इसमें थाइरोट ग्लेंड बड़ा हो जाता है तो यह इसमें एड है पेज नंबर 336 इस फिगर को देखिए अपडेट किया गया है यहां पे बीच में फैटी टिश्यू थे उसको डिलीट कर दिया गया सिर्फ एडिनल ग्लेंड को शोक किया गया है और इस फिगर को भी अपडेट किया गया है ठीक है और उसके बाद आते हैं हम पेज नंबर 336 पर यह हो गया और लेबलिंग से फैट हटा लिया गया इसमें अधर किया गया है तो यह सारे चेंजिस हम ठीक है इस NCRT में थे तो सारे फिगर जोबी फिगर ओल एंसी आर टी 11 वालो जी में जो भी फिगर सब्डेट हुए थे उसका डिसकेशन किया ठीक है लाइन में जो भी चैंज है वो डिसकेशन किया अगर आपको किसी और लाइन में चैंज लगता है तो वो कमेंट बॉक्स में बताएगा प्लीज share it. Thank you.